Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब गाइस? आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं diabetes के ट्रीटमेंट की। diabetes यानी कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जिसके होने पर बॉडी का सिस्टम पूरा हिल जाता है, इंसुलिन बॉडी में कम होने लगता है और देखो ऑब्वियसली इंसुलिन कम होता है तभी हमें diabetes की प्रॉब्लम आती है। तो diabetes टू टाइप की होती है, दोनों में से किसी भी टाइप की diabetes हो, जो फॉर्मूला मैं आपको नेचुरल सा बताने वाली हूँ ना, वो दोनों ही प्रॉब्लम्स में जो है ना आपको अच्छा रिजल्ट देगा। तो diabetes ट्रीटमेंट को शेयर करने से पहले आपको याद दिला दूं कि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। गाइस, जो नेचुरल फॉर्मूला मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो टोटली आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स हैं और ये इंग्रेडिएंट्स में से कुछ इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो कि आपके किचन में भी आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पर 200 ग्राम जामुन की गुठली। जामुन की गुठली का असल में आपने पाउडर लेना है। देखो गाइस, आप अच्छे से जानते हो, हम लोग सब जानते हैं कि जामुन एक सीजनल फ्रूट होता है और जब भी ये अवेलेबल होता है तो इसकी गुठली को आप स्टोर करके ज़रूर रखिए। घर पे आप गुठली जो है ना ऐसे स्टोर कर सकते हैं, जैसे जामुन की गुठली ली, उसको वॉश किया अच्छे से और धूप में सुखाया और उसको एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख लिया और आप इसका पाउडर 12 महीने यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके घर पर जामुन की गुठली का पाउडर अवेलेबल ना हो पाए तो आप मार्केट से भी इस पाउडर को परचेज कर सकते हैं। घर पर इसलिए बोल रही हूँ कि घर पर एकदम नीट एंड क्लीन होता है, कोई मिक्स नहीं होता कुछ भी, तो इसलिए बोल रही हूँ कि जामुन की गुठली का पाउडर आपने इस्तेमाल में लाना है 200 ग्राम और 150 ग्राम आपको चाहिए तेज पत्ते का पाउडर। तेज पत्ता जो आप राइस में खाने में यूज़ करते हैं वो उसका पाउडर आपने लेना है। और 150 ग्राम यानी कि 150 ग्राम ही आपने मेथी दाने का पाउडर लेना है। मेथी दाना भी ले आइएगा और उसको घर पर पीस कर उसका पाउडर तैयार कीजिएगा। और 150 ग्राम यानी कि 150 ग्राम ही आपको बेलपत्र के पत्तों का पाउडर लेना है। बेलपत्र तो देखो बहुत इजीली हर किसी को मिल ही जाएंगे। बेलपत्र का जो पेड़ होता है जहां पर भी हो वहां उन पत्तों को तोड़िए, उनको थोड़ा सा ड्राई कीजिए छाया में और फिर उसका पाउडर पीस लीजिए। और ये इंग्रेडिएंट अगर आपको घर पर नहीं मिलते हैं, आपको पाउडर फॉर्म में नहीं मिलते हैं, तो आप मार्केट से इनको पाउडर फॉर्म में परचेज कर लीजिए। जितनी मात्रा बताइए इतनी मात्रा ले लीजिएगा और इन सबको मिक्स करके एक एयर टाइट कंटेनर में डालकर स्टोर कर लीजिए। अब आपने करना क्या है, ये फॉर्मूला आपका बनकर तैयार हो गया है। सारे के सारे इंग्रेडिएंट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। जामुन जो है वैसे ही diabetes के पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। तेज पत्ता भी जो है ना जामुन की तरह ही हमारी बॉडी पे काम करता है diabetes के पेशेंट्स के लिए। मेथी दाना भी जो है ना वो diabetes के पेशेंट्स के लिए वरदान है। बेल पत्र भी बहुत अच्छा है। तो इन सारे इंग्रेडिएंट का पाउडर बनाइए, कंटेनर में स्टोर कीजिए और डेली एक चम्मच खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लेने से diabetes धीरे धीरे कंट्रोल में आ जाती है। दोस्तों, ये नुस्खा बहुत से लोगों पर आजमाया हुआ घरेलू नुस्खा है और मैं इतना जरूर कहूंगी कि फ्रेंड्स ये नुस्खा हंड्रेड परसेंट कामयाब है। हाँ, लेकिन हर एक व्यक्ति के शरीर की जो तासीर है, जो रचना है, शारीरिक प्रकृति है, वो अलग अलग होती है। तो कुछ लोगों को दो तीन महीने में ही diabetes की कोई भी मेडिसिन खाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो लोग खा रहे हैं उनकी छूट जाएगी मेडिसिन।
लेकिन दस में से दो लोग ऐसे भी होंगे जिन पर इस मेडिसिन की जो जो ये औषधि है, इसका कोई असर ही ना हो। क्योंकि मैंने पहले भी बताया ना आपको कि सबकी शारीरिक रचना, तासीर शरीर की अलग अलग होती है। लेकिन इसका किसी भी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो सब नेचुरल है। कुछ लोगों पर तो इसका रिज़ल्ट इतना बढ़िया देखने को मिला है गाइस कि तीन महीने के बाद उन्होंने इसका सेवन करना बंद कर दिया है। सो इस जानकारी को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना है ताकि शुगर के पेशेंट्स के लिए जानकारी काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी से पहुँच पाए। सो गाइज़ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching love you all bye bye.